Hello students, good afternoon. Now today we will discuss equilibrium part two. कल बेटा मैंने आपको EQUILIBRIUM के बारे में बताया था और मैंने बताया था EQUILIBRIUM बेटा टू टाइप्स का था। First one is physical EQUILIBRIUM और second one is chemical EQUILIBRIUM. तो बेटा फिजिकल EQUILIBRIUM के बारे में तो मैंने आपको कल हमने डिस्कशन कर ली थी और आज हम डिस्कशन करेंगे Chemical EQUILIBRIUM। तो बेटा एक्चुअली में क्या होता है Chemical EQUILIBRIUM? कंसीडर सपोज करो बेटा हमारे पास एक रिएक्शंस है ए प्लस बी। आज मैं आपको ये Chemical EQUILIBRIUM के बारे में बता रहा हूँ। A plus B and C plus D, ये रिएक्शंस है। अब इस रिवर्सिबल रिएक्शंस में क्या होता है बेटा, एक्चुअली में क्या है ये रिएक्शंस? स्टार्टिंग में ये जो ए प्लस बी है बेटा ये रिएक्टेंट्स हैं, इनको हम रिएक्टेंट्स बोल देते हैं। इनिशियली आप इनिशियली वर्ड यूज़ कर लो या T is equal to zero word use कर लो, बिगिनिंग स्टार्टिंग में क्या होता है बेटा, ये जो कंसंट्रेशन है ए और बी की ये इनिशियली इंक्रीज होती है, मतलब ज़्यादा होती है, मैक्सिमम कंसंट्रेशन होती है, और सी प्लस डी की कंसंट्रेशन ज़ीरो होती है, क्योंकि अभी तक जब ये रिएक्ट करेंगे उसके बाद ही तो प्रोडक्ट बनेगा। जैसे जैसे ये आपस में रिएक्ट करेंगे बेटा ए प्लस बी टूटेंगे तो इनकी कंसंट्रेशन जो है वो धीरे धीरे डिक्रीज होती जाएगी और सी प्लस डी और ये कंसंट्रेशन जो प्रोडक्ट की है वो धीरे धीरे इंक्रीज होती जाएगी। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि the rate of the forward, देखो ना ए प्लस बी तो पहले किस में बदलेगा बेटा, सी प्लस डी में जाएगा। तो हम बोलेंगे the rate of the forward reaction is decreasing while the rate of the backward reaction goes on increasing. अगर मैं इसको आपको ग्रा-, ग्रामेटिकली ग्राफ के तरीके से मैं बताऊं तो देखो बेटा हम कैसे करेंगे। ये देख लो, सपोज कर लो ये आप हमारा टाइम का अकॉर्डिंग है और ये अपना रेट है, ठीक है। होगा क्या, मैंने क्या कहा कि इनिशियली कंसंट्रेशन बेटा ए प्लस बी की ज़ीरो होती है, ये मैक्सिमम होती है, और ये धीरे धीरे किस में बदलती है, सी प्लस डी में। तो ए प्लस बी की कंसंट्रेशन जो है वो डिक्रीज होती जाती है, तो हम बोलेंगे rate of the forward reaction goes on decreasing. तो ये आपका फॉरवर्ड रिएक्शन है, यहाँ से हम रेट है ये धीरे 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 ये डिक्रीज करता जाता है।
इसको हम बोलते हैं फॉरवर्ड, ये है बेटा फॉरवर्ड रिएक्शन, ठीक है। फिर क्या होगा दूसरा, और जो बैकवर्ड है फिर क्या होगा, सी प्लस डी की कंसंट्रेशन और ये फिर ए प्लस बी, तो इसकी कंसंट्रेशन जो है वो बैकवर्ड की धीरे धीरे इंक्रीज करती जाती है। और ये जो एक पॉइंट आ रहा है बेटा, ये, ये जो पॉइंट आ रहा है जहाँ पर ये दोनों कंसंट्रेशन जो है एक बराबर होती हैं, इसको हम EQUILIBRIUM पॉइंट बोल देते हैं। This is EQUILIBRIUM point, ठीक है। इसका, इसमें क्या होता है, ये एक ऐसी स्टेज है बेटा, ये एक ऐसी स्टेज है यहाँ पर जो रेट है फॉरवर्ड रिएक्शन का और बैकवर्ड रिएक्शन का, ये दोनों इक्वल हो जाते हैं। एंड और इसी रिएक्शंस को जहाँ पर ये इक्वल हो जाते हैं, इसी स्टेट को हम बोलते हैं बेटा स्टेट ऑफ Chemical Equilibrium. मेरे ख्याल से बेटा ये आराम से आपको समझ आ गया होगा। और दूसरे तरीके से जैसे मैंने कल भी बताया था, the rate of forward reaction is equal to rate of backward reaction, एक ही बात होगी जहाँ पर ये इक्वल होते हैं। ये है आपका Chemical Equilibrium. तो चलो कुछ एग्जाम्पल जो हैं वो हम डिस्कस करते हैं इस Chemical Equilibrium में। Let us take a first example. First है बेटा ये एग्जाम्पल वन है आपकी, decomposition ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट बेटा C A C O three in closed vessel. ठीक, अब हमारे पास हम ये डिकम्पोजिशन करेंगे कैल्शियम कार्बोनेट की। क्या होगा बेटा, हमने पढ़ा रिएक्शन, कल भी मैंने आपको पिछली वीडियो में मैंने आपको बताई थी। जब कैल्शियम कार्बोनेट है बेटा, ये कैल्शियम ऑक्साइड में और ये सी ओ टू में टूटता है, ठीक है। अब होता क्या है बेटा, क्या करते हैं, ये जो रिएक्शंस हो रही है कैल्शियम कार्बोनेट की, ये बेटा एक क्लोज वेसल में होती है। आपको सिंपल सी बात मैं बता दूँ, ऐसा क्यों होता है बेटा। देखो कैल्शियम कार्बोनेट जब ये डिकम्पोज होगा तो ये कैल्शियम ऑक्साइड और सी ओ टू में बनेगा। अगर तो हमारी ये रिएक्शन जो है ये अगर हम क्लोज वेसल में लेंगे तो क्या होगा बेटा, ये जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है ये फर्दर रिएक्ट करेगी सी ए कैल्शियम ऑक्साइड के साथ और वो कैल्शियम कार्बोनेट बनाएगी। सपोज कर लो अगर हमारा वेसल क्लोज नहीं है तो क्या होगा बेटा, ये गैस जो है ये एस्केप हो जाएगी, ये बाहर निकल जाएगी। फिर क्या होगा, इस गैस के बाहर निकलने से ये, ये गैस सी ओ कैल्शियम ऑक्साइड के साथ फर्दर रिएक्ट नहीं करेगी, क्योंकि जब ये गैस ही नहीं होगी तो रिएक्ट कौन करेगा, और जब ये रिएक्ट नहीं करेगा तो कैल्शियम कार्बोनेट में कैसे कन्वर्ट होगा।
अगर मैं इस रिएक्शंस को ब्रेक करके लिखना चाहूँ तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ बेटा, C A C O three ये कन्वर्ट हो रही है C A O plus C O two में। अगर इस रिएक्शन को दोबारा करना है तो C A O plus C O two ये रिएक्ट करेंगी, तब जाके C O C O three बनेगा। अगर ये गैस ही एस्केप होगी और बाहर चलेगी तो ये रिएक्शन जो है वो डिकम्पोजिशन कैल्शियम कार्बोनेट की नहीं होगी, EQUILIBRIUM जो है वो आपका शिफ्ट अटेन नहीं होगा। Now second example, very important example लेके चलते हैं, decomposition, decomposition of N2O4 in close vessel. आपको पता है मेनली बेटा जितने भी जो EQUILIBRIUM है आपके ये क्लोज वेसल में ही चलते हैं। अब ये देखो decomposition of N2O4 की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे डिकम्पोजिशन होती है, किस तरीके से ये चलती है। देखो बेटा क्या करेंगे हम, सपोज करो we have N2O4, हमने एक क्लोज वेसल में ये N2O4 nitrogen tetroxide हमने ले ली, ठीक है, ऐसे। और क्या था ये, ये, ये इसको हम तोड़ेंगे, ब्रेक करेंगे two molecule of NO2 में, ये गैसियस स्टेट में है, ठीक है। आओ अब इसको हम समझते हैं। इनिशियली क्या होगा बेटा, N2O4 जो है ये ऑलमोस्ट स्टेबल होती है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे, और that time ये कलरलेस है, कलरलेस है, ठीक है। हमने क्या किया, हमने क्या किया, इस N2O4 को हमने एक, एक ग्लास बल्ब में हमने ले लिया, ठीक है बेटा, ये इसमें हमने डाल दिया, क्लियर। अब क्या किया, इस ग्लास बल्ब को हमने ये जो यहाँ पर ये आइस है, इस आइस के ऊपर रख दिया, ये आइस है बेटा। अब क्या होगा, जैसे हमने इसको आइस के ऊपर रखा जीरो डिग्री है, हमें पता है बेटा ये कलरलेस है। फिर हम क्या करेंगे, ये जो सील्ड ग्लास बल्ब है इसको अगर मैं शिफ्ट कर दूं, सपोज कर लो ये, ये बल्ब, इस ग्लास बल्ब को मैंने शिफ्ट कर दिया, यहाँ पर ये पानी था, इसका टेम्परेचर इसका लगभग 25 डिग्री सेल्सियस था। ऐसा करने से क्या हुआ, इसका जो कलर था बेटा, इसका जो कलर था वो कलर चेंज हो गया। किसमें बन गया ये कलर, ये ब्राउन कलर में चेंज हो गया। क्या हुआ, अगर इस सील को हमने शिफ्ट कर दिया, इस बल्ब को वाटर पे एट 25 डिग्री सेल्सियस में, the bulb starts acquiring the brown colour. ये धीरे धीरे ब्राउन कलर एक्वायर करना शुरू कर दिया, ठीक है, बहुत डीपर होता गया और उसके बाद जो है वो ये कांस्टेंट कलर आ गया। इसका इसमें इंडिकेशन क्या था, ये इंडिकेशन कर रहा है कि it is a state of the equilibrium in which the concentration of N2O4 and NO2 becomes equal.
और ये कलर जो था ये ब्राउन कलर है। क्या हुआ बेटा, N2O4 जो है ये डिकम्पोज हो रहा था, किसमें हुआ ये डिकम्पोजिशन, इसको हो, इसमें होगी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड NO2 में। फिर क्या किया, इन दोनों को, ये दोनों रिएक्शन मिक्सचर में प्रेजेंट थे, इनको टेस्ट करने के लिए हमने क्या किया, टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया दोनों बल्ब का यहाँ पर। और ऐसा करने से क्या होगा, जैसे टेम्परेचर इंक्रीज किया ये ब्राउन कलर जो है वो धीरे धीरे डीप होता जा रहा है। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो रहा है कि मोर N2O4 जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा डिसोशिएट हो रही है। फर्स्ट टाइप की रिएक्शन ये बन रही है बेटा, हीट अप्लाई किया है तो N2O4 dissociate हो रहा है, किसमें, NO2 में, क्योंकि NO2 का कलर जो है वो हमेशा ब्राउन होता है। एंड then उसके बाद बाई कूलिंग द बल्ब, अब हम इसको अगर हम कूल करेंगे तो कूल करने पर क्या होगा, ये जो कलर्स था ये धीरे धीरे फेड होता होना शुरू हो जाएगा बेटा, ये कलर फेड होना शुरू हो जाएगा। अगर ये कलर फेड होना शुरू कर रहा है तो this indicate that बेटा, ये इंडिकेशन कर रहा है, क्या इंडिकेशन कर रहा है कि NO2 molecules combined कर रहा है और कंबाइंड होके द कॉम्बिनेशन करके ये किसमें बना रहा है, ये N2O4 में जा रहा है। क्या देखा बेटा अभी आपने, N2O4 जब डिसोशिएट हो रहा है टू मॉलिक्यूल ऑफ नाइट्रोजन में तो इसका कलर जो है ब्राउनिश कलर आ रहा है। और जब हम इसको आइस में रख रहे हैं, टेम्परेचर डाउन कर रहे हैं, तो ये क्या हो रहा है, NO2 का कलर धीरे धीरे फेड अप होता जा रहा है। जब ये, ये कलर ब्राउन हो रहा था तो उसका मतलब है N2O4 dissociate हो रहा है NO2 में, और जो NO2 का कलर जो है वो क्या हो रहा है, डीपर के होने के बजाय धीरे धीरे कलरलेस में जा रहा है, फेड हो रहा है। तो इसका मतलब क्या होगा, NO2 molecule जो है ये कंबाइंड कर रहे हैं N2O4 में। दिस इज EQUILIBRIUM बेटा, और यही EQUILIBRIUM में शिफ्ट हो रहा है। आई थिंक ये आपको समझ आ गया होगा। नाउ इस तरीके की कई एग्जाम्पल हैं Chemical EQUILIBRIUM के लिए। नाउ उसके बाद आता है बेटा कि EQUILIBRIUM जो है वो डायनेमिक इन नेचर में, आपको इसकी करेक्टरिस्टिक्स के बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं। Now next one is the what are the characteristics of the Chemical EQUILIBRIUM। तो देखो बेटा अब इसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या क्या है हमारे पास। करेक्टरिस्टिक्स फर्स्ट वन इज, पहला फर्स्ट करेक्टर है बेटा कि the EQUILIBRIUM the concentration of each reactant and both products becomes constant. मतलब रिएक्टेंट और जो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट है इनकी कंसंट्रेशन जो है वो कांस्टेंट रहती है। दूसरा करेक्टरिस्टिक्स है बेटा कि EQUILIBRIUM जो rate of forward reaction becomes equal to, हमें पता है जो रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन है वो रेट ऑफ बैकवर्ड रिएक्शन के हमेशा बराबर होता है। EQUILIBRIUM डायनेमिक इन नेचर है, तो कल बेटा डायनेमिक इन नेचर के लिए मैंने आपको बताया था कि यहाँ से है जितना हम पानी इसमें डालते हैं उतना पानी जब बाहर निकल जाता है तो EQUILIBRIUM ये लेवल पानी सेम रहता है बेटा, ये डायनेमिक इन नेचर है।
तीसरा आता है कि chemical equilibrium can be attained from either side. बेटा आइदर डायरेक्शंस, किसी भी डायरेक्शन से ये आ सकता है। अभी अभी मैंने ये जो एग्जांपल आपको बताई, अब इसी में बेटा आप इनको पहले आप आइस में करो, फिर हाई टेम्परेचर में करो, फिर अगर इनको आप मीडियम टेम्परेचर में करोगे तो ये दोनों के दोनों कलर जो हैं वो एक जैसे हो जाएंगे। इसका मतलब है कि जो EQUILIBRIUM शिफ्ट होता है बेटा वो कहीं से भी आइदर डायरेक्शन से कहीं से बन सकता है। जैसे ये एग्जांपल थी ना बेटा N2O4 की, तो इसमें ये अभी मैंने आपको NO2 में बताई, इसमें कहा, मैंने कहा कि अगर मैं इस N, N2O4 को मैं आइस क्यूब में लूँगा और 273 केल्विन पे, फिर मैं इसका टेम्परेचर वो 373 तक कर दूंगा तो ये ज़्यादा डीप होती जाएगी। फिर इनका टेम्परेचर एक नॉर्मल इसमें रखेंगे तो दोनों का कलर एक जैसा होएगा। मतलब EQUILIBRIUM कहीं से शिफ्ट हो सकता है, या तो आइदर ए साइड से या बी साइड से, मतलब N2O4 से या NO2 से। और नेक्स्ट करेक्टरिस्टिक्स आपका आता है बेटा एक catalyst, very important, catalyst does not alter, मतलब does not change the state of equilibrium. Catalyst जो है ठीक है, रेट ऑफ रिएक्शन को तो बेटा ये इंक्रीज डिक्रीज कर देता है, लेकिन केमिकल स्टेट ऑफ EQUILIBRIUM के ऊपर इसका कोई भी फर्क नहीं पड़ता है कैटालिस्ट का। तो these all are the characteristics, ये बेटा करेक्टरिस्टिक्स थे आपके, ठीक है। अब कल मैं आपको लॉ ऑफ Chemical EQUILIBRIUM के बारे में बताऊंगा इसमें बेटा। Good bye.